How to fix OnePlus Nord CE slowing down problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा वन प्लस की डिवाइस अगर स्लो होते जा रहा है, ठीक है, तो कैसे आपको फिक्स करना है। क्योंकि दोस्तों वन प्लस का जो परफॉर्मेंस है तो वो दोस्तों मुझे काफ़ी बढ़िया लगते हैं, लेकिन धीरे-धीरे करके इसका जो स्पीड है वो घट जाते हैं। तो ऐसा क्यों है दोस्तों और इसको फिक्स कैसे किया जा सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो करें, आपका फ़ोन पहले जैसा हो जाएगा और आपका प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगा। मैं यहाँ पे कुछ रीजंस भी बताऊंगा जिसके वजह से ये जो प्रॉब्लम है हो रहा है, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को यहाँ पे शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या होगा, अगर, अ, यहाँ पे आपका डिवाइस जो है स्लो हो जाते हैं तो आप यहाँ पे अपना मोबाइल के एप्लीकेशंस को चेक कीजिए। आपका जो एप्लीकेशंस है, ठीक है, आपका जो एप्लीकेशंस है वो दोस्तों अगर यूज़ नहीं कर रहे हैं, मान लीजिए यहाँ पे my Airtel app, Ajio dot com, Amazon shopping app, तो ये सब पड़ा हुआ है और मुझे किसी काम का नहीं है, मैं यूज़ नहीं करता हूँ। अगर ऐसी बात है तो इन सभी ऐप्स को डिलीट कीजिए, यानी कि आपको अनयूज्ड ऐप को डिलीट करना है। उसके बाद आपको कोई, अगर आपके मोबाइल पे, ठीक है, कोई बहुत ही बड़ा एप्लीकेशन है जैसे कि one G B two G B वाला, तो उनके डेटा को क्लीन कीजिए, ठीक है, उसके डेटा को क्लियर कीजिए। और जैसे कि दोस्तों पबजी मोबाइल हो गया या फिर बी जी एम आई, तो उनका दोस्तों अगर आप डाटा डिलीट करते हैं तो बिल्कुल आपका जो गेम है वो ही ख़राब हो जाते हैं। लेकिन इस तरह का एप्लीकेशन नहीं, जैसे कि हो गया जस्ट फॉर एग्जांपल वीचैट, ठीक है, वीचैट बैन हो चुका है, लेकिन वीचैट एक ऐसा एप्लीकेशन था जो कि हमारे डिवाइस में काफ़ी ज़्यादा स्पेस, स्पेस ले लेते हैं। तो उस तरीके का एप्लीकेशन को अगर आप डिलीट भी करते हैं तो कुछ भी नहीं होगा, आपको दोबारा से रजिस्टर करने का ऑप्शन मिल जाएगा, रजिस्टर कीजिए, फिर से यूज़ कीजिए, ठीक है। तो ऐसा करना होगा। तो क्लियर डेटा आपको करना है अनयूज एप्लीकेशंस को। और दोस्तों <clears throat> मोबाइल पे कोई भी करप्टेड फाइल्स, करप्टेड एप्लीकेशंस, बहुत सारे फाइलें हैं, फाइल मैनेजर पे आपने बिल्कुल भी क्लीन अप नहीं किया है तो क्लीन कीजिए, ठीक है। और आपके स्टोरेज स्पेस को फ्री अप कीजिए और उसके बाद ही दोस्तों जाके आपका फ़ोन जो है स्पीड यहाँ पे होगा। और दोस्तों फ़ोन का जो स्पीड है डिस्प्ले में जाके भी कर सकते हैं, जैसे कि एडवांस सेटिंग है, यहाँ पे refresh rate ultra smooth at a higher refresh rate अगर आप सेट करते हैं तो दोस्तों आपका मोबाइल का स्पीड जो है वो बढ़ जाएगा। अगर आप सिक्सटी एच जेड पे करते हैं तो स्मूथ थोड़ा सा कम होगा लेकिन बैटरी लाइफ ज़्यादा होगा। तो अगर फ़ोन जो है स्लो हो रहा है तो आपको नाइन्टी एच जेड करना है, ठीक है। तो उसके बाद आपका काम बन जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। मोबाइल पे अगर सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह नहीं किया रहा है, ठीक है, अगर मोबाइल पे सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह नहीं किया हुआ है तो सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए। सॉफ्टवेयर वगैरह अपडेट कर लेने के बाद आपका ये जो प्रॉब्लम है बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों रीजंस, मोबाइल क्यों स्लो होते हैं? मोबाइल दोस्तों जब हम नया ख़रीदते हैं तो मोबाइल पे कोई भी एप्लीकेशंस नहीं होते हैं, ठीक है। होते हैं एप्लीकेशंस लेकिन अनयूज एप्लीकेशन होते हैं। लेकिन जब आप फ़ोन को ऑन करते हैं, उन सभी एप्लीकेशंस को ऑन करते हैं, एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, तो धीरे-धीरे करके आपके मोबाइल के स्टोरेज स्पेस को कंज्यूम करते रहते हैं, ठीक है। और बैकग्राउंड काफ़ी ज़्यादा हेवी हो जाने की वजह से आपका फ़ोन स्लो हो जाते हैं। तो फ़ोन जब यूज़ होगा उसमें फाइल्स होगा, कैश डेटा आ जाएगा, आपका एप्लीकेशन डेटा हो जाएगा, ब्राउजिंग डेटा हो जाएगा, तो काफ़ी सारे चीज़ें होते हैं बैकग्राउंड पे, तो उनके वजह से फ़ोन स्लो होते हैं। तो मैं आपको एक यहाँ पे बहुत ही बढ़िया सॉल्यूशन बता देता हूँ, अगर आप इसको फॉलो कर सकते हैं तो मैं आपको गारंटी दूंगा आपका फ़ोन पहले जैसा स्मूथ हो जाएगा, ठीक है। तो वो करने के लिए दोस्तों आपको सिस्टम पर जाना है, reset option, erase all data and then erase कर दीजिएगा अपना डेटा को। ये जो फैक्ट्री रीसेट है इससे दोस्तों कम्प्लीटली मोबाइल को क्लीन अप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे उतना आसान तो नहीं है ये करने के लिए, क्योंकि बहुत सारे चीज़ें हमें सेव करना होते हैं। मोबाइल नंबर्स, मोबाइल नंबर के लिए कोई चिंता ही नहीं है, हम उसको जीमेल पे जो है डायरेक्टली शिफ्ट कर सकते हैं। लेकिन फ़ोटोज़ हो गया, गैलरी का, ठीक है, कुछ एप्लीकेशंस हो गया, तो उनके वजह से हम नहीं कर पाते। लेकिन अगर आपका फ़ोन स्लो हो रहा है तो फाइल वगैरह छोड़िए, डायरेक्टली आप रीसेट कीजिए मोबाइल को, तो कम्प्लीटली आपका फ़ोन लाइटेड हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगा, ठीक है। और आपको चलाने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो टाइम टाइम पे दोस्तों हमें मोबाइल रीसेट करते रहना चाहिए, ठीक है, रीसेट करते रहना चाहिए, तो आपके लिए भी अच्छा होगा। तो दोस्तों यही सब कुछ सॉल्यूशंस है। अगर आपका फ़ोन जो है स्लो हो रहा है तो इन सॉल्यूशन की मदद से ही आप प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये जो वीडियो है पसंद आया होगा। Thanks for watching.